सुप्रभात, मैं आपका मित्र सर्वमित्र राहुल। आज फिर हम मैथ का एक और विषय लेकर आए हैं। विषय का नाम है रिलेशंस। विषय का नाम रिलेशन। set theory में ये काम आता है। Bsc, BA, HTET, NDA, MSc entrance, +1, +2 etc में इसका यूज होता है। तो अब हम आगे करते हैं। Relationship. If we want to describe a relation between element of two sets A, B, we can use ordered pair. हमें ordered pair बनाना है। Ordered pair का मतलब है कि एक सेट का फर्स्ट में और दूसरे सेट का एलिमेंट सेकंड पोजीशन पे। We their first element taken from A and the second element taken from B. This is a relation between two sets. It is called binary relations. Definition. Let A and B be sets. A binary relation from A to B is a subset of A cross B, या Cartesian product of two sets A and B. In other words, for a binary relation R we have, यदि बाइनरी रिलेशन है तो R किसका सबसेट होगा? A cross B का। We use to notation A related to B to denote it that A B belong to R और A R bar B to denote it that R A B is not related to R. आ गया समझ में? कुछ अच्छी तरह से यहाँ से देखते हैं हम। When A B belong to R, यदि A B R से बिलोंग होगा तो कहा जाएगा A is related to B by R. Example देख लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास चार नाम हैं और तीन गाड़ियाँ। वो कहता है रिलेशन क्या है? ड्राइव, कि कौन कितनी गाड़ियाँ ड्राइव करता है। सबसे पहले है कार्ल। कार्ल क्या करता है? कार्ल ड्राइव करता है मर्सिडीज, और कार्ल ड्राइव करता है सिर्फ मर्सिडीज, यानी सिर्फ ये। सुजैन ड्राइव करता है मर्सिडीज, सुजैन आल्सो ड्राइव करता है बीएमडब्ल्यू, और पीटर करता है ट्राईसाइकिल। सिर्फ एक नाम रह गया, कार्ला। कार्ला के पास कोई गाड़ी नहीं है, वो कोई गाड़ी नहीं करता। तो यहाँ पर रिलेशन क्या आ गया? ए डी बी, यानी नेम, रिलेशन ड्राइविंग और कार। ठीक है, आपको समझ में आ गया।
Function as a relation. Function as a you might remember that a function f from a set A to b set B assigned as a unique element of B to each element of A. Assign a unique, assign a unique element of B to each element of A. The graph of F is set of ordered pair A B such that B किसके बराबर हो, F A के। Since the graph of F is subset of A cross B, it is a relation from A to B, also a relation. Moreover, for each element A of F, there is exactly one ordered pair in the graph that has A as its first. वो कहता है कि फंक्शन जब बनेगा तो उसके रिलेशन में जो एक ऑर्डर्ड पेयर होगा, सिंगल एग्जैक्टली वन, जिसके फर्स्ट प्लेस पे क्या होगा, वहाँ ए होगा, जिसके फर्स्ट प्लेस पे क्या होगा, सिर्फ ए। ये है मेन अंतर जो फंक्शन और रिलेशन में। अब देखें व्हाट इज ए फंक्शन। हम इस वीडियो में रिलेशन पे बात करेंगे, लेकिन फंक्शन का थोड़ा सा पार्ट है जो रिलेशन को फंक्शन से अलग करता है। Some relations make sense and other don't. कुछ रिलेशन सेंस के होते हैं और कुछ नॉन सेंस से होते हैं। Function are relation that make sense. Function वो स्पेशल टाइप के रिलेशन होते हैं जिनकी कोई सेंस होती है। ये ध्यान देने योग्य बात है कि function are relationships that's make some sense. All the function are relation. सभी फंक्शन क्या होते हैं, relations, but not a relation are a function, but not all relation are function. वो कहता है जो फंक्शन होता है वो स्पेशल टाइप का रिलेशन होता है जिसकी कोई सेंस हो, लेकिन रिलेशन में क्या होता है कि वो सेंस वाले भी होते हैं और नॉन सेंस वाले भी होते हैं। जो नॉन सेंस वाले हैं वो सिर्फ रिलेशन रह जाते हैं। जैसे कि ये एग्जाम्पल दे रखा हमारा, फंक्शन क्या है, special type of relation. Domain, देखिए ये है क्वेश्चन हमारा। A function is a relation that for each input there is only one output. वो कहता है कि फंक्शन है जो इनपुट और आउटपुट से रिलेट करता है। किससे रिलेट करता है, इनपुट और आउटपुट से। वो कहता है स्पेशल हर एक इनपुट, सिर्फ एक इनपुट की ही एक वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। Here there are mapping of function, the domain is input और एक्स वैल्यू और range of the output for the Y value. यहाँ पर सबकी 2, 1, 0, माइनस वन और माइनस टू की सबकी एक एक वैल्यू है, तो ये क्या है, एक फंक्शन है और रिलेशन भी। अब ये देखिए डोमेन है इसकी माइनस फोर की वैल्यू सिक्सटीन है, थ्री की वैल्यू नाइन है, टू की वैल्यू फोर है, माइनस वन की वैल्यू वन है, जीरो की वैल्यू जीरो वन। आल्थो ये भी क्या है, फोर की सिंगल वैल्यू आ रही है, थ्री की भी, टू की भी, माइनस वन की भी, जीरो की भी और वन की। Although the input value equal to minus one and one have the same output, the relation is still a function. ये भी एक फंक्शन है क्योंकि यहाँ पर four, three, minus two, minus one, zero और वन की सिर्फ एक ही वैल्यू है। अब यहाँ देखिए, the mapping is not a function. ये क्या है, एक फंक्शन नहीं है, लेकिन ये रिलेशन जरूर है। टू की वैल्यू क्या है, टू है और फोर है, लेकिन होनी चाहिए यदि फंक्शन होता तो इनमें से एक वैल्यू ये काटनी पड़ती, तो ये क्या हो जाता हमारा फंक्शन। अब ये हमारा क्या है, सिर्फ रिलेशन। आ गया आपको समझ में। टू से यदि ए पार्ट का ऑर्डर पेयर सिर्फ एक ही बार आएगा जिसमें फर्स्ट प्लेस पे ए आएगा तो वो हमारा फंक्शन हो जाएगा, नहीं तो वो केवल रिलेशन ही रहेगा। तो प्रॉपर्टी ऑफ रिलेशन है, दोबारा से रिलेशन और सिमेट्रिक प्रॉपर्टी है हमारी। सिमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या कहती है कि वो सिमेट्रिक हो जाता है। सिमेट्रिक का मतलब होता है कि उल्टा सीधा एक समान। तो relation A B belong to R होगा और यदि वहाँ पर ए बी भी आ जाए फॉर ऑल ए बी तो वो हमारा सिमेट्रिक होगा। एंटी सिमेट्रिक में क्या कहता है कि वो यदि क्वेश्चन में A B whenever A belong to B and B belong to R हो, यदि ए और बी बराबर है तो ही वो सिमेट्रिक हो सकता है, नहीं तो वो सिमेट्रिक नहीं हो सकता। A relation R on a set A is called asymmetric if A और B order pair belong to R implies that B A not belong to R for all symmetric. Anti symmetric क्या कहता है कि यदि उसमें ए बिलोंग टू आर है तो और यदि ए इक्वल टू बी है, whenever A belong to R है then B belong to A, पर तो इसमें क्या है, एसिमेट्रिक में बी बिलोंग टू ए बिल्कुल भी नहीं होगा। तो देखते हैं इसके आंसर। तो are the following relation are on one two three four symmetric, anti symmetric and symmetric, दोनों फंक्शन एक ही हैं। तो वन वन ये हमारा वन और वन है, रिफ्लेक्सिव है। सिमेट्रिक देखते हैं, वन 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 टू और टू वन भी है, थ्री थ्री और फोर फोर भी, तो ये आ गया सिमेट्रिक। वन वन है, सिमेट्रिक है। एंड एंटी सिमेट्रिक, anti symmetric भी है क्योंकि वन वन दोनों ए इजकल टू बी दे रखा है एंटी सिमेट्रिक के लिए।
ठीक है, आर क्या है? वन और थ्री है, थ्री और टू है। ठीक है, वन और थ्री है, टू और थ्री है, टू और वन है। ये सिमेट्रिक तो है नहीं, एंटीसिमेट्रिक भी नहीं, ये है एसिमेट्रिक और एंटीसिमेट्रिक, एसिमेट्रिक और एंटीसिमेट्रिक। अब फोर फोर है, थ्री थ्री है और वन फोर है। ये है, ये क्या है? एंटीसिमेट्रिक, यानी वो इक्वल है तो सिमेट्रिक है, नहीं तो नहीं है। तो आ गया आपको समझ में। अब देखते हैं एक और example. A relation R on a set A is called transitive. Transitive if whenever, यदि हमारे पास क्या हो, ए बी बिलोंग करता हो किससे? आर से, एंड बी सी बिलोंग करता हो आर से, then ए सी भी बिलोंग करेगा आर से। फॉलोइंग एग्जाम्पल है, वो कहता है तीन पेयर बनते हैं, दो पेयरों बनते हैं, एक तो ए बी से, एक बी सी से, तो ए और सी में भी क्या हो जाएगा? रिलेशन हो जाएगा। They are the following relation on one two three. तो देखते हैं वन, वन से टू, तो वन टू है इसमें? नहीं है भाई। टू से टू वन, वन टू है, टू वन है, नहीं है भाई, सॉरी वन वन और वन टू है भाई, टू टू और टू वन ये नहीं है, थ्री थ्री नहीं है, टू टू है, टू वन नहीं है इसमें, तो ये ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए, इसने तो यस लिख दिया, तो ये गलत है। वन थ्री थ्री टू तो होना चाहिए वन टू, ये, ये भी नहीं है। थ्री फोर फोर थ्री तो टू थ्री है, और कोई रिलेशंस है। टू फोर फोर टू और टू वन, टू वन नहीं है भाई, ये भी नहीं है, क्योंकि इसमें क्या है, टू वन नहीं है। यहाँ से यहाँ का रिलेशन जो ये है वो नहीं है। तो आ गया समझ में, यहाँ नहीं है। टू वन होता, यदि यहाँ पर टू वन और हो जाता इस फर्स्ट क्वेश्चन में, तो ये क्या हो जाता, transitive. Equivalence relation, equivalence relation में क्या आएगा, जब किसी रिलेशन में तीनों होंगे, रिफ्लेक्सिव होगा, सिमेट्रिक होगा और ट्रांजिटिव होगा। Two elements that are related by an equivalence relation are called equivalent, equivalent हो जाएंगे भाई। तो देखते हैं सिमेट्रिक का वही whenever B is equivalent to B A R is reflexive, every element is equivalent to itself. Equivalent होता है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक क्या होता है, इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। If R is a symmetric relation, यदि हम किसी में सिमेट्रिक निकाल लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक।
Reflexive, every element is equivalent to itself. Transitive, if A and B are two equivalent and B and C are equivalent, then A, B, C are equivalent. Obviously these three properties are necessary for responding definition of equivalence. यदि हमें कुछ चीज़ इक्विवेलेंस चाहिए, कोई रिलेशन, तो हमें सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव तीनों ही उसमें प्रूव करनी पड़ेंगी या ढूंढनी पड़ेंगी। अब है इक्विवेलेंस रिलेशन। इक्विवेलेंस रिलेशन में क्या आएगा? रिफ्लेक्सिव आएगा, सिमेट्रिक आएगा, ट्रांजिटिव आएगा। इक्विवेलेंस क्लास, इक्विवेलेंस क्लास क्या होती है कि इन द पीस, एक एग्जांपल लेते हैं, string of the identity length, यानी जो भी शब्द हैं उनके नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट कितने होंगे। जैसे एक माउस है तो माउस में कितने शब्द हैं, वर्ड हैं? पाँच। तो माउस की इक्विवेलेंट क्लास क्या होगी? इक्विवेलेंट क्लास होगी जिसमें सिर्फ पाँच शब्द होंगे, जैसे हॉर्स है, हाउस है, ठीक है। तो इक्विवेलेंस क्लास कैसे होगी माउस की में? हॉर्स, हाउस, ईटीसी, जिनमें पांच पांच शब्द होंगे। अब ये देखो इक्विवेलेंस क्लास की प्रॉपर्टी क्या कहती है, वो कहता है इक्विवेलेंस क्लास में या तो दो अलग-अलग क्लासें हैं वो एक जैसी होंगी, और यदि वो दो क्लासें एक जैसी हैं और यदि वो दोनों एक जैसी नहीं हैं तो वो डिसजॉइंट होंगी। ये हमारा क्या होगा इक्विवेलेंस क्लास का। जैसे माउस है वो इक्वल टू माउस होगा जब तक वो पांच शब्दों वाले होंगे, यदि वो छः होंगे तो उनमें कोई भी क्लास कॉमन नहीं आती। डेफिनेट पार्टीशन में क्या होता है, जब हम एक सेट के सभी एलिमेंटों का यूज करके सिर्फ सिंगल टाइम में हम उसको क्या कहते हैं पार्टीशन, हम उसको क्या कहते हैं पार्टीशन। तो पार्टीशन का एग्जाम्पल है, तो जैसे है अम्ब्रोक्स, अम्ब्रोक्स एक सेट है हमारे पास अम्ब्रोक्स, तो इसका पार्टीशन करना है तो mock M O C K, M O C K, और बचे हुए क्या हैं R U B S, R U B S. ये हमारा क्या है परफेक्ट पार्टीशन है, क्योंकि सभी का यूज करके सिंगल टाइम यूज करके हमने उसके दो टुकड़े कर दिए, तो ये क्या है उसका पार्टीशन। इसमें देखते हैं इसमें क्या है, के नहीं है, तो सभी आने चाहिए, तो के नहीं है तो ये क्या है नोट ए पार्टीशन। एम्ब्रोक्स, इसके अंदर टी एक्स्ट्रा है, टी वहाँ है नहीं, तो ये भी क्या है नहीं होगा, तो ये तो पूरा ही है, तो ये तो होगा ही पार्टीशन। तो बुक, यहाँ पर बुक रॉम्बस, ठीक है। बुक को क्या लिखे, दो बार बुक लिख दो, दो बार ओ लिखने से सेट पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये बी डबल ओ के, बी डबल ओ के कैसे गिना जाता है, बी ओ के से। तो ये क्या है इसका partition, phi is not allowed, partition में फाई नहीं अलाउड होगा। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि एक सेट का पार्टीशन कैसे किया जा सकता है। Thank you and watching के लिए BLUESIFR मेंसवेयर। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कीजिए जिनके पास गणित विषय है या वो +1 में है या Bsc में है या कहीं भी है। धन्यवाद।